Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइज आज के इस वीडियो में हम लोग correlation को समझेंगे और आज जो उसमें हम टॉपिक करेंगे गाइज जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछने पूछे जाने वाला टॉपिक है, that is Karl Pearson coefficient of correlation. Karl Pearson आपके इस चैप्टर में एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला दे रहे हैं। एक नहीं, उन्होंने चार चार फॉर्मूले दिए हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ दो फॉर्मूले सिखाऊंगी क्योंकि क्वेश्चन आप दो फॉर्मूले से सॉल्व कर सकते हो, मतलब दो में से आपके चॉइस है कि आपको कौन सा फॉर्मूला यूज करना है, ठीक है। तो मतलब चार याद करके कोई फायदा नहीं है क्योंकि क्वेश्चन में पूछा जाता है कि find out the correlation through the Karl Pearson coefficient of correlation, right. तो Karl Pearson ने चार मेथड दिए, तो आपके ऊपर होता है कि आपको कौन सा यूज करना है। मैं आपको दो सिंपल एंड इजी सिखाऊंगी और ये भी सिखाऊंगी कि कैसे इसके फॉर्मूले को आप याद रख सकते हो। तो एंड तक वीडियो देखनी है, समझना है ध्यान से, कुछ नहीं समझ आएगा तो आपको पता ही है कि आप youtube पर कमेंट के थ्रू या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हो। तो गाइस सबसे पहले स्टार्ट करते हैं दो फॉर्मूले में से। सबसे पहला है actual mean method. Actual mean method क्या होता है? देखो, correlation को आर से डिनोट किया जाता है, स्मॉल आर से। Summation x y, x y है स्मॉल एक्स स्मॉल वाई, उसे अंडर रूट में समेशन एक्स का स्क्वायर समेशन वाई का स्क्वायर, ठीक है। सबसे पहले इसको समझते हैं कि ये जो फॉर्मूला होता है गाइज, इसमें हमें सबसे पहले मीन निकालना होता है, एक्चुअल मीन। तो आपको मीन एक्स का, क्योंकि आपको पता है correlation में दो सीरीज गिवन होंगी, एक्स और वाई, तो आपको फर्स्ट स्टेप क्या करना है, फाइंड आउट द मीन, ठीक है। actual mean method में तो हम सबसे पहले मीन फाइंड आउट करते हैं, दैट इज इसका टोटल करना है। तो हमें पता है मीन का फॉर्मूला क्या होता है, summation x divided by N. तो पचपन divided by number of item कितनी है गाइस, फाइव, तो हमारा मीन आ गया इलेवन। वाई के केस में ट्वेंटी टोटल है और फाइव से डिवाइड किया तो मीन आ गया फोर। सेकेंड स्टेप क्या होगा गाइस, हम लोगों को स्मॉल एक्स निकालना है और स्मॉल वाई, फिर उन दोनों को मल्टीप्लाई करना है ताकि हमारा ये चीज़ पूरा हो जाए। फिर हमें एक्स का स्क्वायर करना है और वाई का स्क्वायर। I know काफ़ी लेंथी लेंथी है, लंबा रहेगा, बट यही करना है। तो आपको पता चला आपको स्मॉल एक्स निकालना है। स्मॉल एक्स कैसे निकलता है गाइस, एक्स माइनस उसका एक्चुअल मीन। तो एक्स की सीरीज में इसका मीन आया है कितना आया, ग्यारह, और वाई की सीरीज में उसका मीन आया चार। अब हमें माइनस करना है तो प्लस माइनस का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे हम लोग, ठीक है। Ten minus eleven minus one, ten minus eleven minus one, Eleven minus eleven zero, twelve minus eleven one and one, ठीक है। अब सेम वे में y का करेंगे हम लोग, फाइव माइनस फोर, फाइव में से फोर गया वन, सिक्स में से फोर गया टू, फोर में से फोर गया जीरो, थ्री में से फोर गया माइनस वन, टू में से फोर गया माइनस टू। ये आपका x और y आ गया। अब आपको इसे मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो minus one multiply by one कितना होगा, minus one, minus one multiply by two minus two, zero minus one and इसका माइनस टू, ठीक है। अब हमें एक्स स्क्वायर करना है जो कि इसका होगा वन का स्क्वायर वन होता है, then one zero one one, जबकि y में वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, जीरो वन फोर। तो ऑफकोर्स आपको अपनी कैलकुलेशन अच्छी रखनी है इसमें। अब x और y का टोटल करते हैं क्योंकि हमें सबसे पहले समेशन एक्स वाई करना है, ठीक है। तो ये हमारा आएगा, सारे ही माइनस में है तो माइनस सिक्स आ जाएगा, राइट। अब हमें एक्स स्क्वायर का टोटल करना है जो कि फोर आएगा, फिर यहाँ पे आएगा टेन, राइट। अब हमें सिंपली इसे फॉर्मूले में पुट कर देना है। समेशन एक्स वाई हमारा माइनस सिक्स आया है, अंडर रूट में हमें क्या लेना है, एक्स स्क्वायर जो कि फोर है इंटू टेन, तो माइनस सिक्स और अंडर रूट में आपका आ गया फोर्टी। तो आपको रूट निकालना ऑफकोर्स आना चाहिए गाइज इसमें। तो रूट अगर फोर्टी का हम निकालें तो कितना होगा, ठीक है। तो देखो ये सिक्स के टेबल से जाएगा, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, उसके बाद पॉइंट लग जाएगा और माइनस करने पर फोर आएगा, नीचे दो जीरो आ जाएंगी। सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व होता है। अगर आपको रूट निकालना नहीं आता, मैं एक सेपरेट वीडियो में आपको सिखा दूंगी, बहुत आसान होता है गाइस, ठीक है। अब यहाँ पर हमें कुछ ऐसी टर्म लेनी है, थ्री लेके देखते हैं। One twenty three multiply by three कितना हुआ, थ्री सिक्सटी नाइन। तो हमारा ये कुछ आएगा रूट अगर हम सॉल्व करेंगे minus six divided by six point three, ठीक है। तो अगर हम इसे कट करें तो आंसर आएगा जीरो पॉइंट, अगर यहाँ पर जीरो लगा दिया हमने तो सिक्सटी थ्री के टेन पर सिक्स थर्टी आता है, तो सिक्सटी थ्री के नाइन पर कितना आता है, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, फाइव फोर्टी सेवन आएगा। तो हम लोग जीरो पॉइंट नाइन समथिंग हमारा आंसर आएगा। आप चाहे तो इसे सेकंड डिजिट तक सॉल्व कर सकते हो, मुझे दोनों मेथड सिखाने हैं इसलिए मैं अभी वन डिजिट तक सॉल्व कर रही हूँ, तो मेरा आंसर जीरो पॉइंट नाइन आ रहा है, राइट। तो ये हमारा एक मेथड था जो कि आपका actual mean method था। ये आप तभी गाइस अडॉप्ट करोगे जब आपका मीन जो है लाइक इलेवन और फोर आया, पॉइंट में नहीं आया। अगर आपका मीन पॉइंट में आ जाता, सपोज करो टेन पॉइंट टू आ जाता, तो आप ये देखो कि आपके लिए ये माइनस करना भी टेन में से टेन पॉइंट टू माइनस करना है तो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो हमें ये मेथड तब अडॉप्ट नहीं करना। कब नहीं करना? जब आपका आंसर पॉइंट में आएगा तब हमें जाना है direct method पे। तो अब हम समझेंगे direct method. सो गाइज आप लोगों ने देखा कि हमने जब actual mean method से इसे सॉल्व किया तो हमारा आंसर माइनस जीरो पॉइंट नाइन आ रहा था, क्योंकि सिक्स हमारा माइनस में था, राइट। अब मैंने आपको बोला कि ये मेथड आपको तभी अडॉप्ट करना है जब आपका आंसर यानी कि मीन, अ, जो है आपका वो पॉज-, अ, पॉइंट में ना आए। लेकिन अगर आपका मीन पॉइंट में आ जाता है तो आपको इस मेथड पे आ जाना है और इसके थ्रू सॉल्व करना है। अभी हमारा मीन पॉजिटिव है और, अ, पॉजिटिव भी है, प्लस सेकेंडली वो पॉइंट में नहीं है, पॉइंट में नहीं है तो हम दोनों में से कोई भी मेथड चूज कर सकते हैं। आपकी इच्छा है, आपको ये मेथड लेना है, ये मेथड लेना है। लेकिन अगर पॉइंट में आएगा आपको direct method पर कूद पड़ना है। अगर आंसर क्या, अगर आपका मीन पॉइंट में आएगा आपको कौन सा मेथड चूज करना है? Direct method. और direct method का फॉर्मूला कितना आसान है गाइज, देखो आपका यहाँ पर नॉर्मल फॉर्मूला रहता है समेशन एक्स वाई, जिसमें एक्स और वाई स्मॉल रहते हैं। हमें यहाँ पर स्मॉल एक्स स्मॉल वाई निकालने का टंटा ही नहीं रखना, करना ही नहीं है। Capital summation X Y capital, यानी कि हमें यहाँ पे एक्स और वाई निकालना है। मीन तो हम निकालेंगे, हमारा फर्स्ट स्टेप होता है जो हमने ऑलरेडी निकाल रखा है। एक्स स्क्वायर कैपिटल यानी कि इसका डायरेक्टली स्क्वायर कर देना है और वाई का भी, और उसमें से माइनस क्या करना है, एन मीन का स्क्वायर एन वाई का स्क्वायर, यानी कि सब कुछ सेम है, बस लेटर कैपिटल में बदल गए हैं और उसमें से माइनस हो रहा है। क्या माइनस हो रहा है गाइस? उनके मीन माइनस हो रहा है और उसके आगे आपको एन गिफ्ट में मिल रहा है। तो एन यहाँ पर तीनों जगह मिल रहा है। यहाँ पर एक्स वाई थे तो मीन एक्स मीन वाई था, यहाँ पर एक्स स्क्वायर था तो यहाँ पे मीन का स्क्वायर हो गया, यहाँ वाई स्क्वायर था तो यहाँ मीन का स्क्वायर हो गया। तो आप बहुत आसानी से इस फॉर्मूले को याद कर सकते हो। direct method है, सॉल्व करते हैं एक बार। एक्स है, एक्स वाई निकाल लेते हैं पहले, कितना आ रहा है fifty, sixty, forty four, thirty six, twenty four. X का स्क्वायर अगर हम करें टेन का hundred, hundred, one twenty one, one forty four होता है ट्वेल्व का, एंड वन फोर्टी फोर। वाई का स्क्वायर कर लेते हैं गाइस, फाइव का होता है twenty five, thirty six, sixteen, nine and four. ठीक है, आसान था। अब बस हमें इसकी टोटलिंग करनी है, फॉर्मूले में पुट करना है। टोटलिंग करते हैं, ये हो गया हमारा फोर, सिक्स सिक्स हो गए ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस फोर हो गया sixteen, nineteen and two one four. और यहाँ का अगर हम करें ये हो गया नाइन और ये हो गया आपका टेन का एक गया, एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स हंड्रेड एंड नाइन। और अगर इधर का टोटल करें तो गाइज सिक्स प्लस फोर हो गया टेन और ये हो गया फिफ्टीन, तो ten plus fifteen twenty five plus five thirty, तीन दो पाँच, तीन आठ और एक नौ। ठीक है, आसानी से निकल गया। तीन स्टेप करें बस हमने। अब हमें फॉर्मूले में पुट करना है।
सबसे पहले समेशन एक्स वाई कितना आ रहा है हमारा? 214 माइनस एन कितना, यानी कि नंबर ऑफ आइटम 5 है। मीन कितना था? 11 और इसका कितना था? 4। अब अंडर रूट में ये थोड़ा सा रब कर देती हूँ गाइस, ठीक है। अब अंडर रूट में हमें लेना है एक्स का स्क्वायर, कितना आ रहा है हमारा? 609 और उसमें से माइनस करना है हमें मीन का एन 5 है हमारा, मीन कितना था एक्स का? 11 और उसका स्क्वायर। सेम वे में वाई का करेंगे, वाई का स्क्वायर आ रहा है 90 माइनस एन कितना था? 5 और मीन कितना था? 4 और उसका स्क्वायर, ठीक है। अब ये 214 में से हमें इसको मल्टीप्लाई करना है, तो 55 मल्टीप्लाई बाय 4 कितना होगा? 220, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम करें 609 माइनस 5 और 11 का स्क्वायर होता है 121, राइट। और इसके बाद 90 माइनस 5 और 4 का स्क्वायर होता है 16। बस सॉल्व करना है, यहाँ पे माइनस सिक्स आ गया, जो कि पहले वाले उसमें भी हमारा माइनस सिक्स आया था, ध्यान रखना, ठीक है। अब यहाँ पे हमने किया 609 माइनस, अगर इसको मल्टीप्लाई करें 5 से, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव सिक्स हंड्रेड फाइव, और इधर आया था नाइन्टी माइनस एट्टी। तो अब मैं ऊपर पहुंच जाती हूँ, ठीक है। यहाँ पे माइनस सिक्स अंडर रूट में आया हमारा यहाँ पर 4 और यहाँ पर अंडर रूट में आया हमारा 10, ठीक है। तो अगर हम इसे सॉल्व करें, अगेन ये पहले वाली सिचुएशन ही पड़ गई, minus six divided by root forty. तो अगर हमने इसे जब सॉल्व किया था गाइस तो ये 6.3 आया था और सॉल्व करने पे हमारा आंसर माइनस जीरो पॉइंट नाइन आया था। और जो मैंने आपको बोला है दो, दो टर्म्स तक निकालना, ठीक है, दो टर्म्स तक आप निकालोगे तो दोनों ही मेथड से आंसर सेम आएगा। आपकी चॉइस है आपको कौन सा मेथड यूज करना है। फॉर्मूला याद करना, बता दिया, बहुत आसान है। अगर फिर भी कोई डिफिकल्टी होती है मैसेज कर सकते हो इंस्टाग्राम पर, आईडी है Tabita Massey, या फिर कमेंट के थ्रू। थैंक।